मुझसे अक्सर काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि एज अ स्टूडेंट क्या हमें trading की शुरुआत करनी चाहिए, should students trade और नॉट, क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, क्यों करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। अगर आपके दिमाग में भी इस तरह के सवाल आते हैं तो ये वीडियो आप ही लोगों के लिए बना हुआ है, इसको एंड तक जरूर देखेगा because काफी इंटरेस्टिंग इंसाइट्स मिलेंगे। और एज अ स्टूडेंट अगर आप फुल टाइम trading को अपना करियर बनाना चाहते हो तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। याद रखिए कि हमारे channel पर हम प्रैक्टिकल रियलिस्टिक अप्रोच के बारे में बात करते हैं, शुगर कोटिंग को अवॉइड करते हैं, जिसके चक्कर में काफी सारे लोगों को लगता है कि भैया ये कहीं डिमोटिवेट ना कर रहे हैं। डिमोटिवेट नहीं, हम मोटिवेट करना चाहते हैं बट रियल तरीके से, रियलिस्टिक तरीके से। तो चलिए रबड़ी खाते हुए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो सबसे पहला सवाल जो आप में से काफी सारे लोगों के दिमाग में आता है, क्या स्टूडेंट्स को ट्रेड करना भी चाहिए कि नहीं, should they actually come into the world of stock market? Well, मैं ये कहूंगा कि आने में कोई बुराई नहीं है, इसका क्लियर कट आंसर येस और नो में नहीं कहूंगा। आने में कोई बुराई नहीं है और इसको हम थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। देखिए इसके तीन रीजन है मैं क्यों ऐसा कह रहा हूँ। पहली चीज़ है क्योंकि मैंने पर्सनली खुद ने अपनी trading जर्नी की शुरुआत एज अ स्टूडेंट लाइफ ही करी हुई थी। फर्स्ट ईयर में था बीकॉम ऑनर्स के, उस समय पे मैंने इसकी शुरुआत करी थी। तो कहीं ना कहीं आ, मैं इस चीज़ को डिनाई नहीं कर सकता हूँ कि early start definitely gives an advantage. दूसरी चीज़ है कि आपके अगर एडवांटेजेस की बात करूँ तो एज अ स्टूडेंट लाइफ जब आप चालू करते हो तो आपके पास तीन डिस्टिंक्ट एडवांटेज आते हैं। पहली चीज़ है जो यंग एज होता है उसमें आपकी रिस्क टेकिंग एपेटाइट और प्रोपेंसिटी ज़्यादा होती है, इमेजिनेशन ज़्यादा बड़ी होती है और आपके अंदर जो जवानी का खून खौलता रहता है वो आपसे बहुत सारी चीज़ें करवाता है। कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें भी करवाता है लेकिन बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी करवाने की कोशिश करता है। अच्छी चीज़ें इन द सेंस आप इनोवेटिव आइडिया सोचते हैं, रिस्क टेकिंग एप्टीट्यूड रखते हैं, एपेटाइट रखते हैं, इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। तो पहला एडवांटेज आपके पास क्या होगा, रिस्क टेकिंग एपेटाइट। दूसरा, रिस्पॉन्सिबिलिटी कम रहती है। देखिए जैसे जैसे आप एक स्टूडेंट लाइफ की अगर हम बात कर रहे हैं तो इंडियन कंटेक्स्ट में अगर बात करूं तो बाय the age of 25, 25 plus पे एक उम्मीद लगाई जाती है इंडियन सोसाइटी में कि बच्चा अपने पैरों पे खड़ा हो जाए, खुद की आमदनी, खुद की इनकम खुद करे और घर वालों पे डिपेंडेंट ना रहे। मैं जनरल की बात कर रहा हूं, मैं high profile professions like MBBS की बात नहीं कर रहा हूं, बट इन जनरल की बात कर रहा हूं। 25 पे माना जाता है। तो स्वाभाविक सी बात है जब आप स्टूडेंट्स हैं तब आपके दिमाग पे उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। अब कुछ लोग यहाँ पे डिबेट करेंगे कि भैया मेरे दिमाग में बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी, होमवर्क करना, असाइनमेंट करना है, एग्जाम्स की तैयारी करनी है। तो देखो पहले बकलोली करना तो तुम बंद कर दो। एग्जाम की तैयारी तुमको करनी है दो दिन पहले, उसमें से भी आधे लोग चौबीस घंटे पहले फर्रे बनाने वाले हैं, माइक्रो बनाने वाले हैं। तो ये बहाना करना तो बंद कर दो कि भैया एग्जाम की तैयारी करनी है। अच्छा टॉपर लोगों, प्लीज डोंट फील ऑफेंडेड, आपके लिए नहीं कह रहे हैं, लेकिन मुझे जो लगता है अस्सी परसेंट लोग यही कर रहे हैं हमारे channel को जो व्यू करते हैं, तो इसलिए मैंने उन लोगों को ये मैसेज भेजा। आप लोग बिल्कुल पढ़ाई करो, पढ़ो लिखो, बड़, कुछ बड़ा करो, I S Y S बन जाओ, वो आपके लिए बिल्कुल सही है, लेकिन बाकियों के लिए मैंने कहा है।
दूसरा बोलेंगे नहीं हमारे दिमाग में बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पर्सनल लाइफ। अरे पर्सनल लाइफ क्या है यार, तुमको वही करना है ना, टीना को स्टॉक करना है तुमको INSTAGRAM पे जाके, सोनिया का नंबर निकालना है जो तुम दो साल से निकाल नहीं पाए हो, यही तुम्हारा स्ट्रेस है भैया। ये कोई कुछ नहीं होता है, असली जीवन बाहर देखोगे तो बहुत ही ज्यादा बवाल मचा रहता है, ठीक है। तो पहली बात है आपके दिमाग में let's face it responsibility कम रहती है। नहीं पप्पा पप्पा बार बार कॉल करते हैं, पप्पा का नाम रोशन करना है। अरे पप्पा कॉल करते हैं तब तो तुम झूठ बोल देते हो कि हाँ पप्पा आज बहुत पढ़ाई करी, आज बहुत असाइनमेंट किया, घूमते रहते हो बंक मार के तुम तो क्लास। तो पहली बात है रिस्पॉन्सिबिलिटी कम रहती है, मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है। तो दूसरा एडवांटेज आपका ये हो गया। और तीसरा एडवांटेज एज अ स्टूडेंट आपके पास ये रहता है कि आप बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, आप अपनी स्टाइल्स के साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, आप काफी सारी चीजें देख सकते हो, ये सारी चीजें आप कर सकते हो, लेकिन सारे एडवांटेज ही नहीं होते। नेक्स्ट पॉइंट में पहुंचते हैं कि स्टूडेंट्स के लिए रिस्क क्या होते हैं। तीन बहुत बड़े बड़े रिस्क होते हैं भैया। पहला रिस्क तो ये होता है कि यार आपके पास ना कैपिटल नहीं होता। स्वाभाविक सी बात है जब आप बीस बाईस साल के हो गए, अनटिल अनलेस आप या तो पापा की परी हो या तो फिर आपके पापा अंबानी अडानी जैसे कोई हो, बहुत कम चांसेस होते हैं कि आपके पास बहुत सारा पैसा हो, ठीक है। और वैसे भी जो ज़्यादा रईस लोग रहते हैं वो वीडियोस नहीं देखते, वो चिल मारते हैं, वो मतलब घूमते रहते हैं, दुबई फ्रांस इस तरह से घूमते रहते हैं। तो आप तो वो नहीं हो क्योंकि आप सारी वीडियोस देख रहे हो यूट्यूब पे। मतलब बेइज्जती नहीं कर रहा हूँ, तारीफ कर रहा हूँ आप लोगों की, आप लोग बहुत आगे जाओगे। लेकिन आपको एक चीज़ समझनी है कि आ, पैसे की कमी रहती है तो पैसे को आ, एक स्टूडेंट किस तरह से टैप करने की कोशिश करता है, उसके ना दो तीन तरीके होते हैं। एक तरीका वो कोशिश करता है कि यार घर वाले जो भेज रहे हैं पैसा, कॉलेज की फीस हो गई, कैंटीन की फीस हो गई, उसमें से थोड़ा बहुत काट पीट के अपन वहां से मैनेज कर लें। क्या ये तरीका सही है? जुगाड़ से छुपके से कर सको तो सही है, एज लॉन्ग एज आपकी फीस टाइम पे पे हो रही है, खाने का पैसा पे हो रहा है, एक्स्ट्रा आप लेके कर रहे हो, that is fine for practice. अब पेरेंट्स देख रहे हैं तो क्षमा करना, लेकिन मैं करता था, ठीक है। पर दूसरा तरीका जो सबसे बेकार तरीका वो आपको नहीं करना चाहिए, वो होता है लोन या बोरोड मनी। चाचा से ले लिया, काका से ले लिया, चार दोस्तों से ले लिया, तीन लोगों से ले लिया, ये बहुत गलत है। कोई ऐप आ गया उससे ले लिया, प्राइवेट लोन ले लिया, बहुत ही गलत है। आज के समय पे सबसे ज्यादा स्टूडेंट इसी प्रेशर के चक्कर में फंसे हुए हैं क्योंकि उन्होंने उधार का पैसा ले लिया, दोस्त का अकाउंट ले लिया, मामा चाचा दादा काका नाना सबका अकाउंट ले लिया, पैसा उड़ा दिया और अब टेंशन में है। जब पैसा लिया था तब उनको लगा था कि अपुनिश भगवान है, हर्षद मेहता बनेंगे, सबसे ऊपर ले जाएंगे, लेकिन उसके बाद जब ठन ठन गोपाला हो गया है तो वो फंस गए। तो याद रखिए, कैपिटल आपको अगर अपना एज अ स्टूडेंट लाइफ बनाना है तो भैया पार्ट टाइम जॉब करनी पड़ेगी या फिर आपको फ्रीलांसिंग काम करना पड़ेगा। With the advent of technology it is fairly easier and simpler for you guys to use your laptops in order to access new opportunities to make new incomes. अर्थात आज के समय पे बिकॉज ऑफ टेक्नोलॉजी और इंटरनेट आप लोग बहुत सारे एवेन्यूज ढूंढ सकते हो जिससे कि आप अपनी इनकम बना सकते हो। बीच बीच में इंग्लिश बोल देता हूँ ताकि फील आ जाए, थोड़ा सा स्टेटस सिंबल बढ़ जाता है इससे, ऐसा मैंने सुना है। बट एनीवेज, तो पॉइंट ये है कि देखो आज के टाइम पे आप पार्ट टाइम ट्यूशंस लोगे तो भी महीने के छह हज़ार सात हज़ार रुपये तो कहीं नहीं जा रहे, आप कमा सकते हो अगर थोड़ी मेहनत से स्ट्रैटेजिकली आपने फोकस किया। अगर आप पार्ट टाइम जैसे मान लीजिए किसी कंटेंट में हेल्प कर रहे हो, किसी ग्राफिक डिजाइनर बन जा रहे हो, किसी के वीडियोग्राफर बन जा रहे हो, वीडियो एडिटर बन जा रहे हो, कुछ भी बन जा रहे हो, काफी जो भी स्किल है, कोडिंग आती है, वेबसाइट बना रहे हो, तो वहां पर भी आपका काफी सारा समय बच जाता है। अब ये मत बोलना भैया अगर एआई आ गया तो एआई और stock market के ऊपर अपन ने एक वीडियो बनाया हुआ है, चेक नहीं किया है तो जाके चेकआउट कर लेना। तो भाई साहब आपको ये कैपिटल का ये वाली चीज हो गई है। तो पहला तो रिस्क तरीके से जो कहें कि कैपिटल की कमी रहती है, लेकिन उसका मैंने आपको हल्का फुल्का एक सोल्यूशन बता दिया। दूसरा रिस्क क्या होता है, पेरेंट्स और एल्डर्स एग्री नहीं करेंगे और उसमें उनकी गलती नहीं है बरखुदार। आपको समझना पड़ेगा घर वाले कभी भी आपका बुरा नहीं चाहते हैं, वो चाहते हैं कि आप अच्छे से एक संतुष्ट दिमाग से एक स्टेबिलिटी के साथ जिंदगी में आगे बढ़ें, तो they are not against you. काफी सारे लोगों को लगता है कि मेरे घर वाले मेरे अगेंस्ट है, नहीं भाई साहब, ऐसा नहीं है कि वो आपके अगेंस्ट है। It's just that, it's just that कि आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि अनटिल एंड अनलेस आप लोग अपने पैरों पे खड़े ना हो जाओ तब तक वो आपको एक रिस्क जोन में जाने नहीं देंगे। क्यों नहीं देंगे stock market में? पहली बात, हमारे stock market में रियलिस्टिक एग्जाम्पल्स कम है। आप बोलोगे नहीं भैया यूट्यूब पर तो हमको बहुत दिख रहे हैं, आप हो और काफी सारे लोग हैं। अरे हम लोग ने अभी तक कोई ऐसा नेशनल लेवल पे प्रेजेंस नहीं बनाया है। जितने लोग जानते हैं वो सोशल मीडिया वाले जानते हैं। एक आम आदमी किसको जानता है? वो राकेश झुनझुनवाला, राधा किशन दमानी, ये दो तीन जन को ही जानता है। तो जब तक वहां पर और बीस पच्चीस तीस नाम एडिशनल ऐड नहीं होंगे तब तक ये चीज नहीं चेंज होगी, घर वालों को अनसर्टेनिटी रहेगी। दूसरी चीज है, न्यूज़ अखबार पढ़ लेते हैं तो हर महीने में एक बार आ जाता है कि भैया शेयर बाजार में लोगों ने पैसा डुबा दिया, किसी ने उधार लिया डुबा दिया, किसी ने सुसाइड कर लिया, फलाना ढिमका, इसके चक्कर में और नेगेटिविटी रहती है। प्लस घर वालों को इसके लाइन के बारे में ज्यादा पता नहीं है। तो इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन केवल सिंपल सा है। शेयर जब दो कदम पीछे लेता ना, वो इसलिए नहीं लेता कि वो डर गया, वो झपटने के लिए लेता, पंजा मारने के लिए। किसी मूवी का डायलॉग था तो यहीं पे चिपका दिया मैंने सोचा। लेकिन मॉरल ऑफ द स्टोरी यहाँ पर ये रहता है कि कभी-कभी आप थोड़े टाइम रुक भी जाओ, अपने परफॉर्मेंस पे ध्यान दो, आप जैसे रिजल्ट्स बनाओगे पैसा बनेगा। पैसा जब आपके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पे हल्का फुल्का रिफ्लेक्ट करेगा, जो घर वालों को लगेगा कि हाँ नहीं कुछ तो कर रहा है अपने काम में, प्लस आप जब उनको थोड़े गिफ्ट्स विफ्ट्स दोगे, घुमाने फिराने ले जाओगे, they will be contented. कभी आपने देखा है कि आप सैलरी एक बार कमाने लग जाओ, उसके तीन साल बाद आपके पेरेंट्स आके पूछते हैं दिखाना तो यार इस महीने कितनी सैलरी तेरी क्रेडिट हुई? नहीं, उनको बस सीटीसी से मतलब है। हाँ दस लाख की सीटीसी है, पांच लाख की सीटीसी है, आठ लाख की सीटीसी है, वो पूरी दुनिया भर में प्रचार प्रसार करेंगे और मेरे बेटे को तो लगा दस लाख का, उधर कंपटीशन वो रिलेटिव्स में अलग चलता है, और दस लाख का लगा, तीस लाख का लगा, जर्मनी चला गया, और यूके, मतलब ये चलते रहते हैं यार, मतलब फैमिली वालों में। लेकिन आपको एक चीज समझनी है, जिस दिन आप सही में आपको भरोसा है कि मैं trading से अपनी इनकम बढ़िया बना सकता हूं, आप अपने पैरों पे खड़े हो गए, उनको एक स्टेबिलिटी दिख गई, उसके बाद वो कुछ नहीं बोलने वाले। तो ये हो गया दूसरा रिस्क। तीसरा सबसे बड़ा रिस्क ये होता है कि जो जवानी का जोश है ना, वो जितना अच्छा है उतना भारी भी पड़ जाता है, क्योंकि हम जोश जोश में बहुत बार सिली मिस्टेक्स कर देते हैं, ओवर लेवरेज ले लेते हैं, स्टॉप लॉस लगाना भूल जाते हैं, जल्दी पैसा बनाना है क्योंकि पैसा का कैपिटल कम है तो हमको दस हज़ार रुपये से दस लाख रुपए जल्दी कमाने हैं, तो हम उस जगह ना जाने अनजाने में बहुत सारी गलतियां कर देते हैं। कृपया करके ये सारी चीजें ना करें।
तो ये कुछ रिस्क होते हैं। तो मैं कहूंगा कि एक और रिस्क होता है, वो होता है टाइम मैनेजमेंट का। देखिए, जब आप कॉलेज में रहते हैं या स्कूल में रहते हैं तो काफ़ी लोग, फॉर एग्जांपल मैं जब भी सेशंस के लिए इनवाइटेड रहता हूँ, काफ़ी सारे आई आई टीज़ गया हूँ, चार आई आई टीज़ गया हूँ, आई एम्स गया हूँ, वी एन आई टीज़ गया हूँ, एस आर सी सी गया हूँ, श्रीराम कॉलेज हो गया, हंसराज, बाय द वे ये INSTAGRAM पेज है मेरा, अभी तक फॉलो नहीं किया जाके फॉलो करो, यहाँ पर सारे अपडेट आते हैं। और याद रखो ये सब रेप्यूटेड टॉप टायर कॉलेजेस है, तो यहाँ पर पैसे देके कोई नहीं जा सकता। जो बकलोली करके बोलेंगे ना पैसे देके, पैसे देके नहीं जा सकते, आपको यहाँ से इनवाइट आएगा। और ये सिर्फ क्लब वाले इनविटेशन सिर्फ नहीं है, प्रॉपर कॉलेज इनविटेशन है। तो यहाँ पर जब मैं जाता हूँ तो यहाँ पर स्टूडेंट्स जब इंटरेक्ट करते हैं तो उनका ऑफन ये एक रहता है कि भैया हमारा ना सेशन चलता है दो बजे तक, इंट्राडे नहीं कर पाते, that's why we have to resort to forex trading which is illegal. But काफी लोग वो करते हैं कि इसलिए हम फॉरेक्स करते हैं क्योंकि हम दिन भर खुला रहता है। फिर कुछ लोग बोलते हैं कि भैया हमको टाइम नहीं मिल रहा। ऑनेस्टली बुरा मत मानना, स्टूडेंट लाइफ में अगर सीखना ही है आपको trading के बारे में तो स्विंग trading और पोजिशनल trading से बेटर कोई चीज नहीं हो सकती है। तो मेरा पहला आप लोगों को सजेशन रहेगा कि as a student it's not necessary कि आप डायरेक्ट ओडी मार लो intraday trading में, बिकॉज intraday trading में समय का थोड़ा सा आपको अभाव रह सकता है और समय का अगर अभाव रहेगा तो आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है, और प्रॉब्लम हो सकती है तो आपको नुकसान हो सकता है, और नुकसान होगा तो आप टेंशन में रहोगे, टेंशन होगा तो आपको डिप्रेशन होगा, डिप्रेशन होगा तो आप जाके रील्स पलटाओगे हाउ टू टैकल डिप्रेशन वाले, जिसमें डांस करते करते वो आपको सिखाएंगे कि डिप्रेशन से कैसे बचना है, जो कि बेवकूफ़ी है। आपको सिंपल से एक चीज समझनी है कि इसका एक ही सोल्यूशन रहता है कि आप स्विंग trading पे थोड़ा फोकस करो, पोजिशनल पे करो। इंट्राडे करना है तो आप देख लो कि हाँ साढ़े दस ग्यारह के बाद अपना सेशन होता है, सुबह का हमारे पास टाइम स्लॉट है या सेकंड हाफ में टाइम स्लॉट है, तो वहीं पर आप ट्रेड करो। Otherwise in my humble opinion आपको अवॉइड करना चाहिए। तो यहां पर हमने अपना स्टाइल डिसाइड कर लिया। उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं, वो होता है कि हमारी लर्निंग हम कैसे शुरू करें। वेल, लर्निंग कैसे शुरू करें ये मैं आपको सेकंड पार्ट पे बताऊंगा, लेकिन सेकंड पार्ट अगर आपको जल्द से जल्द चाहिए तो फिफ्टीन थाउजेंड लाइक जरूर लिखेगा, और कमेंट में आपके जो भी सवाल हैं एज ए स्टूडेंट क्या करना चाहिए, अगर मैं कोई मिस आउट करूं तो वो लिख दीजिएगा, ताकि जो सेकंड पार्ट आएगा मैं वहां पर वो कवर कर दूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। आशा करता हूं आप अपना टारगेट जरूर पूरा करोगे। याद रखो जैसे जैसे टारगेट पूरे होते हैं हमारे वीडियोस आ जाते हैं। वीवैप का फर्स्ट पार्ट के बाद हमने टारगेट दिया था, सेकंड पार्ट भी आ गया। लाइकवाइज और भी काफी इंटरेस्टिंग चीजें आने वाली है। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.